NSP scholarship साल 2023-24 अब फाइनली ओपन हो चुकी है। रिन्यूअल और फ्रेशर दोनों भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इसके बारे में मैं अपडेट देने वाला हूं कि कितने पैसे आपको इस scholarship में मिलेंगे, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, सारी चीज़ें बताऊंगा। तो वीडियो का एंड तक जरूर देखना और जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बात करें NSP scholarship की तो ये नेशनल scholarship पोर्टल एक सरकार की तरफ से है, सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, जहाँ पे सारे स्टूडेंट्स को scholarship प्रोवाइड की जाती है। अब इसमें PUC first year second year से लेकर डिग्री करने वाले बच्चे से लेकर पोस्ट ग्रेजुएट तक सारे इसमें अप्लाई कर कर फ़ायदा उठा सकते हैं। अब इसमें सरकार आपको दस पंद्रह हज़ार से लेकर पचास हज़ार रुपये तक की scholarship देती है। तो जो भी स्टूडेंट्स वेट कर रहे थे NSP scholarship का, तो फाइनली अब आप अप्लाई कर सकते हैं। तो अप्लाई करने के लिए आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे एक बार बताता हूँ, ध्यान से सुन लेना। सबसे पहले आपकी डोमिसाइल सर्टिफिकेट, यानी कि आपकी जो जहाँ पर आप रह रहे हैं, मान लीजिए आप कर्नाटका के गुलबर्गा डिस्ट्रिक्ट में रह रहे हैं तो वहाँ का एड्रेस प्रूफ, वहाँ की सर्टिफिकेट, यानी कि आपका आधार कार्ड आप लगा सकते हैं, या भी कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट सरकार की तरफ से जो इशू किया गया है जिसमें आपका एड्रेस है वो आप लगा सकते हैं। दूसरा आपका स्टूडेंट फोटोग्राफ, यानी कि एक फ़ोटो की आपकी ज़रूरत पड़ेगी जो भी स्टूडेंट है जो अप्लाई कर रहा है उसकी। उसके बाद self declaration certificate of minority community certificate by the student, यानी कि सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट भी आपको लगानी पड़ेगी। सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट आपको ऑनलाइन में मिल जाएगी, आपको सिर्फ वो फॉर्म डाउनलोड करना होता है, वो फॉर्म को आप फिल करके नीचे साइन कर देना होता है, बस, उससे ज़्यादा ये फॉर्म कुछ नहीं होता। उसके बाद आपका self attested certificate of previous academic marksheet, यानी कि आपके जो प्रीवियस ईयर के मार्क्स कार्ड्स हैं वो आप लोगों को इसमें लगाने पड़ेंगे सेल्फ अटेस्टेड करके, यानी कि आप खुद से साइन करके लगा सकते हैं, नहीं तो भी आप कॉलेज के प्रिंसिपल की साइन लेकर अटेस्ट करके भी लगा सकते हैं। उसके बाद आपका fee receipt of the current course, यानी कि आपकी फ़ीस की रिसिप्ट, यानी कि आप इस साल पढ़ रहे हैं, एडमिशन ले लिए हैं, आप सेकेंड ईयर में हैं मान लीजिए, तो आप सेकेंड ईयर की जो फीस आपने भरी है, फीस स्ट्रक्चर आप कॉलेज से ले लीजिए, वो आप लोगों को साथ में अटैच करना होता है। उसके बाद आपका बैंक प्रूफ, यानी कि बैंक पासबुक आपको इसके साथ लगानी होती है, क्योंकि जो scholarship के पैसे होते हैं वो डायरेक्ट आपके बैंक, बैंक में ट्रांसफ़र किए जाते हैं। उसके बाद आपकी इनकम कास्ट सर्टिफिकेट जो आपकी सरकार की तरफ से इशू होती है वो भी आपको यहाँ पे लगानी होती है। उसके बाद लास्ट जो आपको सर्टिफिकेट लगती है वो है आपकी बोनाफाइड सर्टिफिकेट, या तो हम उसको स्टडी सर्टिफिकेट भी बोलते हैं, जो कि आपको कॉलेज में आसानी से मिल जाएगी। ये थे सारे डॉक्यूमेंट्स जो आपको NSP scholarship को अप्लाई करने के लिए मदद हो सकती है। अब बात करें अप्लाई कैसे करना है, तो देखिए एनएसपी की एक खुद की उनकी जो है ना एक पोर्टल है जिस पे आप जाकर अप्लाई कर सकते हैं। वो scholarship dot G O V dot in, वहाँ पे अगर आप जाएंगे तो आपको वहाँ पर अप्लाई करने का मिल जाएगा। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं खुद और एक नई वीडियो बनाऊं जिसमें बताऊं कि कैसे scholarship को फॉर्म को फिलअप किया जाता है, स्टेप बाय स्टेप अगर पूरा फॉर्म का अगर कैसे फिलअप करना है ये वीडियो चाहिए, तो आप लोगों को दो काम करने पड़ेंगे। सबसे पहले इस वीडियो को शेयर करना पड़ेगा, दूसरा कमेंट में जाकर आपको लिखना पड़ेगा कि आप लोगों को इसकी how to apply वाली वीडियो चाहिए। तो I hope आपको सारी चीज़ें डिटेल में समझ में आ गई होगी। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करो, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.